नमस्कार साथियों, मैं दीपक शर्मा। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक ऐसा पॉडकास्ट, एक ऐसे संघर्ष की कहानी जो आपकी रूह तक को हिला देगी। आज हमारे साथ हैं reshma खातून जी। acid attack से लेकर अभी तक पिछले तकरीबन 10 सालों के जीवन में उन्होंने क्या संघर्ष किया, आज हम अपने पॉडकास्ट के जरिए वो जानेंगे और तमाम कानूनी पहलुओं पर चर्चा करेंगे acid attack के बारे में। reshma खातून जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है puchtaach में।
Hello sir. Thank you.
तो सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि acid attack से पहले आपका जीवन कैसा था?
Sir, acid attack से पहले तो अम, बहुत ही अच्छा लाइफ था मेरा। सबसे पहले तो आपके व्यूवर्स को मैं हेलो करना चाहूँगी और आपको thank you so much कि आपने मुझे यहाँ बुलाया। तो सर, अ, acid attack से पहले मेरे लाइफ बहुत ही अच्छा चल रहा था। मतलब इतना भी खास नहीं कह सकते क्योंकि जब हम बहुत छोटे थे तभी पापा ने हमें छोड़ दिया था और मेरी मम्मी अकेले थी जिन्होंने हमें पाल पोस के बड़ा किया। हम चार भाई बहन हैं, तीन बहनें एक भाई। तो इसलिए मैंने सोचा था कि अ, ज़्यादा एजुकेशन में कर नहीं पाई। फोर्थ क्लास पढ़ने के बाद ही मैंने छोड़ दिया था कि ताकि मैं अपनी मम्मी को हेल्प कर सकूँ। तो मैं जॉब ही कर रही थी उस टाइम, लेकिन अ, सब सिचुएशन थोड़ा कंट्रोल किया था घर का, सब अच्छा चल रहा था, जॉब करने लगी थी। लेकिन अचानक ऐसा हादसा हो गया मेरे साथ, उसके बाद तो मेरी लाइफ बिल्कुल बदल सी गई।
तो जब ये acid attack की कहानी हुई, आप कितने साल के थे, ये कब की घटना है?
ये सर 2014 का घटना है। अ, मैं जब 19 साल की हुई उसके बाद ये एक्सीडेंट हुआ मेरा।
अगर आप ठीक, आपको ठीक लगे तो puchtaach के माध्यम से क्या आप अपने इस जो ये आपका इंसिडेंट है, जो दुर्घटना है, इसको साझा करना चाहेंगे?
हाँ बिल्कुल बताना चाहूँगी सर, क्योंकि अ, सबको पता भी चलना चाहिए कि हमारे समाज में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका माइंड कितना ज़्यादा ख़राब है एक लड़की को लेकर। एक्चुअली मैं अ, जहाँ जॉब करती थी वहाँ पे दो लड़कियाँ थी, अ, मेरी फ्रेंड जैसी थी वो लोग। उसका एक कज़न भाई था जो इंडियन आर्मी में था। उसने मुझे शादी के लिए प्रपोज़ किया था कि मुझसे शादी कर लो, लेकिन मैंने मना कर दिया था। रीज़न ये था कि वो पहले से ही शादीशुदा था। पहले तो अ, हमारी अच्छी फ्रेंडशिप थी, मैं जानती थी, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि वो शादीशुदा है। लेकिन जब मुझे पता चला तो फिर बात आगे बढ़ाना मैंने ठीक नहीं समझा। तो मैंने बोला कि नहीं, आ, शादी नहीं कर सकते क्योंकि, और दोस्ती भी ठीक नहीं है, क्योंकि एक होता ना कोई अगर एक रिलेशन में आ जाता है बाद में फिर दोस्ती तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो मैं, मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि वो शादीशुदा है, जो आर्मी का लड़का था। आ, जब मुझे पता चला तो मैंने बोला कि नहीं, जो झूठ से रिश्ता शुरू होता है वो तो आगे चल ही नहीं सकता। तो मैंने मना कर दिया। फिर मेरे घर वालों ने भी मना किया कि नहीं, नहीं हो सकता है, क्योंकि कोई भी माँ बाप अपने बच्चे को एक शादीशुदा इंसान के साथ नहीं शादी करा सकता। क्योंकि सबसे बड़ी बात है, जो इंसान शादी के 4 साल बाद भी अपनी बीवी का ना हो सका तो फिर मिले हुए 6 महीने एक लड़की से मेरा क्या होगा, है ना।
तो हमने मना कर दिया था। तो इसीलिए उसने मेरे चेहरे पे तेज़ाब डाल दिया कि अगर तुम मुझसे शादी नहीं करोगी तो मैं किसी से तुम्हें करने भी नहीं दूंगा, या तो मुझसे शादी कर लो या फिर ज़िंदगी भर तुम बहुत बुरे हालात में रहोगे, ऐसा कर दूंगा। पहले तो उस- उसका धमकी मुझे इतना ये लगा लाइटली कि बहुत ऐसे बोलते, तो मैंने इग्नोर किया था। लेकिन अचानक एक दिन ऐसा दिन आएगा मैंने कभी सोचा नहीं था। चलती गाड़ी में मेन रोड में उसने मुझ पे तेज़ाब डाल दिया।
दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा पॉलीगैमी एक्ट यानी बहुपत्नीवाद 1956 में इसको पूरी तरह गैरकानूनी घोषित किया गया। आईपीसी सेक्शन 494 के तहत एक पत्नी के रहते दूसरी शादी करना पूरी तरह दंडनीय है, अपराध है, जिसमें सात साल तक की सजा के प्रावधान है। तो जैसा reshma जी आपने बताया कि चलती गाड़ी में आपके ऊपर उसने acid attack किया, तो आप इमीडिएट आपको क्या आपका रिएक्शन रहा?
जी।
आपको ऐसा एक्सपेक्टेड था कि आपके साथ ऐसी कोई दुर्घटना हो सकती है?
नहीं, ये तो कोई कभी सोचता नहीं कि उसके लाइफ में इतना बड़ा हादसा हो सकता है। जिस टाइम मुझ पे acid attack किया गया, जब मैंने घ- घर से निकली थी ना, तभी हमारे कार के पीछे बाइक में मैंने देखा था कि दो बंदे हैं, लेकिन बिल्कुल ब्लैक ड्रेस में था, हेलमेट वगैरह लगा, एक फिंगर तक नहीं दिख रही थी। लेकिन मैं उस इंसान को पहचानती हूँ जिसके हाइट वगैरह से उसको उसका दोस्त डेली आना जाना उनका होता था, तो मैं उनको जानती थी। तो मैंने देखा जैसे घर से निकली ना तो एक ल, दो लड़के बाइक में आगे पीछे गाड़ी के हो रहे थे। फिर मेन रोड में आते ही वो मिरर के सामने आया और मेरे पे तेज़ाब डाल के वो निकल गया। तो उस टाइम दो मिनट तक तो मुझे बिल्कुल समझ नहीं आया कि क्या हुआ। मैंने तुरंत ही अपनी आंखें बंद कर ली और उस टाइम मुझे सडनली पता नहीं चला, मेरे मुंह में चला गया तेज़ाब, मेरे नाक में चला गया, आंखों में, कान, ये आप देख सकते हो कान जल के मेरा बिल्कुल इतना छोटा सा हो गया। अब लेकिन उस टाइम तक मुझे, मैं बिल्कुल ऐसा होता ना, सुन पड़ गई थी बिल्कुल। लेकिन फिर उसके बाद एक सेकंड के बाद वहाँ और भी मेरी फ्रेंड थी, वो चिल्लाने लगी कि तेज़ाब डाल दिया, तेज़ाब डाल दिया। फिर मैंने जब आंखें पोंछ के ऐसे खोली ना तो मेरे सामने बिल्कुल अंधेरा। मतलब एक सेकेंड में आपकी ज़िंदगी कैसे बदल सकती है उस दिन मैंने महसूस किया। और जैसे आइसक्रीम गल के नहीं गिरता है वैसा पूरा मेरा स्किन इधर से गल के ऐसे गिरने लगा। साड़ी पहनी हुई थी, साड़ी जल के बिल्कुल मेरे यहाँ गले में सट गया वो, और बिल्कुल यहाँ हड्डी दिखने लगी। उसी टाइम नाक आधा कट के गिर गया, कान बिल्कुल छोटा सा हो गया, बाल जल के मेरे हाथ में ऐसे गिर गया। ऐसे जब मैंने हटाया वो बिल्कुल पूरा बाल मेरे हाथ में। तो वो जो पेन है ना, वो जो दर्द है, मैं तो बता रही हूँ, लेकिन जो वो मैंने महसूस किया ना, मैं उसको बता नहीं सकती कि उस टाइम मैंने क्या फील किया। और मेरे मुंह से सिर्फ यही आ रहा था मम्मी मम्मी, मैं चीख रही थी और मुझे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था। लेकिन वहाँ के लोग वीडियो बनाने पे लगे थे। ये नहीं कि भाग के कोई आए, आप पे पानी डाले, किसी के पास दूध है तो दूध डालो, आप पानी डालो। अगर कभी किसी को रास्ते में देख रहे तो ये करना चाहिए कि अगर किसी के साथ कोई हादसा हुआ तो आगे बढ़ के उसको हेल्प करो, ना कि आप वीडियो बनाओ ताकि आप सोशल मीडिया में वायरल हो जाओ। ये हमारे समाज में एक बहुत बुरी बात है जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती और किसी को ये चीज़ अच्छी नहीं लगेगी। रास्ते में कोई चीज़ हो रहा तो वो वीडियो बनाने लगते। अगर एक भी बंदा आगे आके मेरे ऊपर पानी डालता ना तो मेरी एक भी आंख बच जाती, मे, मेरी इतनी बुरी हालत नहीं होती। उसका तो है, वो गुनहगार है, लेकिन हमारे समाज में भी लोग गुनहगार है मेरे साथ जो हुआ है, क्योंकि कोई भी आगे आके एक बूंद पानी नहीं डाला मेरे फेस पर। मैं तड़पती रही, मैं रोड में गिर गई, लेकिन सब गोल से खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। साथ ही साथ मेरे आँख का रोशनी चला गया, बिल्कुल कुछ भी नहीं दिख रहा था मुझे। लेकिन मेरी किस्मत अच्छी थी कि बिल्कुल गाड़ी जहाँ पे रुकी हॉस्पिटल बिल्कुल पास में था, तो वहाँ से निकाल के जो ड्राइवर थे वो हमें हॉस्पिटल लेके गए। और वहाँ जाने के बाद तो मैं बिल्कुल बेहोश हो गई और जब आँख खुला तो मैं आईसीयू में थी।
दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा, आईपीसी सेक्शन 326 बी के तहत किसी भी दूसरे व्यक्ति पर एसिड फेंकना पूरी तरह दंडनीय अपराध है, जिसमें 10 साल तक की सजा के प्रावधान भी हैं। तो ये इंसिडेंट होने के बाद आपको हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है, आपके दोस्त लेकर जाते हैं, पब्लिक लेकर जाती है, फैमिली लेकर जाती
जी बिल्कुल। पब्लिक नहीं लेके जाता है, जो ड्राइवर था उस पर भी लगा था लेकिन वो भी लेके गया। और हमारे गाड़ी के आगे पीछे भी एक दो लोग थे वो लेके गए थे, लेकिन उस भीड़ में से कोई नहीं था, हमारे टीम से था। जहाँ मैं जॉब करती थी हम सब एक साथ जाते थे, तो वहीं से कुछ लोग थे जो मुझे लेके गए थे अंदर तक।
है। इस घटना ने आपको, आपको और आपकी लाइफ को फिजिकली, मेंटली पूरी तरह से ज़रूर प्रभावित किया होगा।
बिल्कुल सर, आप मानोगे नहीं, जब मुझ पे acid attack हुआ तो कुछ दिन के बाद तो मैं अपना याददाश्त भी खो बैठी थी, क्योंकि खुली आंख में मुझे दिखता था कि वो लड़का फिर से आ रहा है, और जबकि मेरी मैं बिल्कुल ब्लाइंड हो चुकी थी टोटली। अभी तो मैं फिर भी धुंधला कुछ कुछ देख पा रही हूँ, उस टाइम तो मैं कुछ भी नहीं, बिल्कुल ब्लाइंड टोटली। लेकिन मुझे वैसे खुले आंख में दिखता था एकदम क्लियर कि वो लड़के के हाथ में चाकू है, वो फिर से आ रहा है, उसके हाथ में ब्लेड दिखती थी मुझे, उसके हाथ में तेजाब का बोतल दिखता था कि वो फिर से आ रहा है। तो मैं इतना मेंटली, मैं इतना डिप्रेशन में चली गई थी, कभी भाग के मैं हॉस्पिटल के बेड के नीचे छुप जाती थी, कभी मैं भाग के जाती थी, दीवार होता था लेकिन मुझे दिखता था कि वो रास्ता है, वो दरवाज़ा है, मैं भाग के दीवारों को नोचती थी कि मुझे जाना है, भागना है यहाँ से। और मेरी मम्मी मेरे पास होती थी, लेकिन उनको मैं कहती थी मेरी मम्मी को बुलाओ, मेरी मम्मी को। इतनी बुरी तरीके से मैं ये हो गई थी कि मैं क्या ही बताऊँ। वो सब दिन याद आता है तो मैं सोचती हूँ अभी कि क्या मैं वही थी। तो बहुत बहुत बुरा हाल था उस टाइम, मतलब मैं क्या ही बोलूँ कि कैसे सिचुएशन से मैं निकली हूँ।
बाहर।
ये ये 2014 का इंसिडेंट है, कुछ डेट याद है आपको?
11 दिसंबर 2014 शाम के साढ़े पाँच से छः के आसपास हुआ था ये।
और वो अरेस्ट होता है इस केस में?
हाँ, वो हुआ था, लेकिन उसी टाइम जो है वहाँ पे acid attack करके वो शाम को तो पुलिस वालों ने मुझे बताया था कि शाम को जब उसको ढूँढने के लिए गए तो वहाँ वो पार्टियाँ कर रहा था, लेकिन जब पुलिस को देखा तो वहाँ से भाग गया वो। तेज़ाब डालने के बाद वो बंदा पार्टी कर रहा था, पार्टी कर रहा था, पुलिस जब गया उसको अरेस्ट करने वहाँ से भाग गया वो, भाग के चला गया हरियाणा। मैं तो हॉस्पिटल थी क्योंकि पहले वेस्ट बंगाल सिलीगुड़ी में थी, वहाँ से फिर उन्होंने मुझे कोलकाता रेफ़र कर दिया, तो मैं कोलकाता आ गई थी, वहाँ आईसीयू में थी वहाँ भी। लेकिन वहाँ एक आए थे एफआईआर दर्ज करने के लिए, तो उन्होंने बताया कि हरियाणा से उसको पकड़ के लाया गया।
कितने दिन बाद ये
उसको पकड़ लिया था, हफ्ते दस दिन के अंदर ही उसको अरेस्ट कर लिया था। उसके बाद जो है जेल में था वो, लेकिन इस बात का बहुत दुख है कि उसको कोई सज़ा नहीं मिली। चार महीने सिर्फ वो जेल में था और मैं तीन साल तक मैं सर हॉस्पिटल में थी, तीन साल तक। तीन साल में मैं ना बेड से उठ पा रही थी ना मैं बैठ पा रही थी, मतलब इतनी बड़ी लड़की और मुझे बैक से कोई सपोर्ट नहीं, किसी का सपोर्ट नहीं, सिर्फ मेरी मम्मी। उस टाइम ऑपरेशन पे ऑपरेशन, खर्चे पे खर्चे, इतना बुरा सिचुएशन हमारा आ गया था कि हमें अपना घर बेचना पड़ा, हमारा सामान बेचना पड़ा, क्योंकि हम हमारे कोई हम इतने ना अमीर फैमिली से ना कुछ ना कोई सपोर्ट के लिए था, तो बहुत बुरा कंडीशन था हमारा उस टाइम।
गवर्नमेंट की तरफ से आपको कोई सहायता राशि प्रदान की गई?
उस टाइम नहीं हुई थी, लेकिन एक्सीडेंट के डेढ़ दो साल के बाद मुझे तीन लाख मिला था। लेकिन तीन लाख रुपए एक इतना बड़ा एक्सीडेंट में कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि वहाँ पे दस दस दिन में हम दो दो लाख तीन तीन लाख रुपए पे कर रहे थे वहाँ पे। तो तीन लाख रुपए तो एक सर्जरी के लिए भी इनफ नहीं है acid attack के लिए।
दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा, acid attack survivors के लिए सरकार की तरफ से विक्टिम कंपेंसेशन फंडिंग स्कीम, इसके तहत तीन लाख तक की मुआवजा राशि acid attack survivors को प्रदान की जाती है। तो जैसा आपने reshma जी बताया कि तकरीबन डेढ़ से दो साल बाद आपको ये सहायता राशि दी गई, इसके अलावा आपको सरकार की तरफ से कोई सहायता नहीं दी।
जी। नहीं, कोई सहायता नहीं मिला। जब मेरा एक्सीडेंट हुआ तो आपको पता ही है कि मीडिया के सामने आने के लिए लोग कैसे करते हैं। तो वहाँ के जो सांसद थे बंगाल के, जो भी मैं उतना पहचानती नहीं हूँ, तो उन लोगों ने खूब कहा था कि हम बिल्कुल इनको ठीक कर देंगे, जितना ट्रीटमेंट हो रहा सारा खर्चा हम उठाएंगे, बिल्कुल पहले ऐसा कर देंगे। लेकिन जब मैं हॉस्पिटल से आई, हॉस्पिटल में जब इतनी खर्च हो रहे थे, मेरी मम्मी गई कि सर हमें हेल्प की ज़रूरत है, हॉस्पिटल का इतना इतना बिल हो रहा है, हमारी कुछ तो मदद कीजिए। किसी ने भी मिलने तक की कोशिश नहीं की, अंदर तक जाने नहीं दिया कि मेरी मम्मी को वो बुलाएं या उनका कोई हेल्प करे, या मेरे एक ट्रीटमेंट मेरा किसी ने नहीं करवाया।
आपने कानूनी लड़ाई लड़ी, जो एक्यूज्ड है वो चार महीने सलाखों के पीछे रहा। इन सब के दौरान आपको कानूनी सहायता इसमें किसी तरह की मदद मिली?
नहीं, कोई मदद नहीं मिली मुझे सर। और उल्टा जब मैं हॉस्पिटल से घर आई थी और जब मुझे पहली बार डिस्चार्ज मिला और मैं घर आई, घर आने के बाद मुझे पता चला कि उस बंदे को तो चार महीने बाद ही छोड़ दिया था। उस टाइम मैं टोटली ब्लाइंड थी और मैं अभी तो ओपन चल रही हूँ। उस टाइम तो मेरा ये हाल था कि मैं डरती थी कि कोई मुझे देख ना ले, तो ब्लैक चश्मा बोड़खे में रहती थी। मम्मी को कहा मुझे थाने लेके चलो, थाने में पहुंची, वहाँ जाके एक पुलिस वाले थे, उनको मैंने जाके बोला कि सर जिसने मुझ पे acid attack किया था उसके साथ क्या हुआ? तो बोला उसको बेल मिल गई। तो मैंने बोला कितने दिन में बेल मिल गई? बोला चार महीने में। तो मैंने अपना चश्मा बोड़खा सब हटा के वहाँ मैं खड़ी हो गई। मैंने बोला सर आप मुझे देखो, इतना बड़ा जिसने किया है, इतना बड़ा हादसा, उसकी सज़ा सिर्फ चार महीने। तो उस पुलिस वाले ने मुझे क्या बोला, मैडम चार महीने मतलब 120 दिन बहुत होते, उस बंदे ने अपना सजा काट लिया। तो मैंने उनको यही कहा कि सर चार महीने मतलब एक लड़की की पूरी ज़िंदगी ख़राब उसने कर दी और आप मुझे ये कह रहे कि सिर्फ चार महीने, तो ठीक है। उस टाइम मुझे सर इतना गुस्सा आया ना कि मैं क्या बोलूँ। मैंने बोला ठीक है, जब मेरी आंखें ठीक होगी ना मैं उसको आपके थाने के सामने ला के तेज़ाब डालूंगी, आप मुझे एक साल रख लेना, मैं कुछ नहीं बोलूँगी। लेकिन आप ऐसे कैसे बोल रहे हो? मैंने आप कैसे बोल रहे हो? चार महीने मेरा वहाँ बहुत बहस हुई, उसके बाद फिर मैं वहाँ से चली गई। उस दिन से मैं सच बोलूँ ना तो पुलिस वालों पे और बहुत मेरा दिल टूटा था कि शायद ऐसा कोई है जो मेरा सपोर्ट करेगा। मुझे किसी का सपोर्ट नहीं मिला था उस टाइम।
साथियों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा, आप किसी भी स्टेट में रहते हैं, वहाँ की लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ 1987 ये सुनिश्चित करता है कि acid attack survivors को बिना उनकी फाइनेंशियल कंडीशन देखे हर प्रकार की कानूनी सहायता फ्री में दी जाए। तो आपने जो ये कानूनी लड़ाई लड़ी, इसमें सरकार की तरफ से आपको फ्री लीगल एड मिला?
मुझे आज तक यही नहीं पता कि मेरा वकील कौन है। 2000 यहाँ पे 2014 में मेरा एक्सीडेंट हुआ। मैं जितनी बार थाने गई हूँ मुझे एक बार भी सही से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। मैंने उनको ये भी पूछा कि मेरे मेरा जो केस है वो क्या कौन हैंडल कर रहा, वकील कौन है, क्योंकि मुझे पता था वहाँ पे किसी ने बताया था कि सरकारी मिलता है और हमारी इतनी औकात नहीं थी सर कि हम जेब से खर्च करके पर्सनल वकील करते। तो मैंने उनको पूछा तो उन्होंने कहा सरकारी मिला है आपको, लेकिन मैंने उनको पूछा कौन है, नंबर दीजिए, मुझे उनसे मिलना है, बात करना है। मुझे ये तक नहीं पता आज तक कि मेरा वकील कौन है, क्योंकि मुझे बताया ही नहीं किसी ने।
आप आप तारीखों पर जाते थे?
हाँ, मुझे मिला ही नहीं कोई तारीख आज तक। सिर्फ थाना में बोलते कि आप जाओ घर, आपको लेटर आ जाएगा, आपको लेटर मिल जाएगा, लेकिन कभी मुझे वकील तक का आज तक पता नहीं कौन है कौन नहीं।
reshma जी, जैसे आपका ये इंसिडेंट है, इस तरह बहुत से ऐसे सर्वाइवर्स होते हैं जिनकी फैमिली उन्हें बिल्कुल सपोर्ट नहीं करती, तो आपके केस में आपको क्या लगता है कि आपको सबसे बड़ा सहारा, सबसे बड़ा स्ट्रेंथ ऑफ पिलर आपका फैमिली में, दोस्तों में कौन रहा?
जी। अ, शादी से पहले तो मेरी माँ थी, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। कहते ना माँ भगवान जो होते हैं ना वो सामने हर बार नहीं आ सकते, इसलिए उन्होंने माँ को बनाया। तो मेरी माँ ने मुझे कभी नहीं छोड़ा। आज अगर मैं ज़िंदा हूँ तो उनकी वजह से। शादी से पहले मेरी मम्मी ने मुझे सपोर्ट किया और शादी के बाद अभी मेरे पति मुझे सपोर्ट करते हैं।
शादी से पहले आपकी मदर और अब आपके हस्बैंड, आपको क्या लगता है शादी से पहले आपका ज़्यादा ख्याल रखा जाता था या शादी के बाद आपका ज़्यादा ख्याल रखा?
जी। हाँ बिल्कुल, दोनों मुझे सेम ख्याल रखते हैं। जिस तरीके से मेरी मम्मी मेरा हाथ थाम के हर जगह मुझे लेके जाती थी, कभी एक चोट भी नहीं लगने दिया, वैसे सेम मेरे हस्बैंड, उन्होंने भी जब से मेरा हाथ थामा है ऐसे ही उन्होंने मुझे अपनाया है। एक्सीडेंट के 4 साल के बाद वो भी उन्होंने मुझसे लव मैरिज किया और उन्होंने भी आज तक एक पत्थर का जो कहते हैं ना ठोकर लगता, वो भी नहीं लगने दिया। तो इस मामले में खुद को लकी मानती हूँ मैं।
साथ ही बहुत से इंसिडेंट ऐसे देखे जाते हैं कि इस तरह के सर्वाइवर्स को जनरली फैमिलीज अबंडन कर देती हैं। ऐसे केसेस में गवर्नमेंट की तरफ से रिहेबिलिटेशन एक्ट 1992 इसके अंदर प्रावधान किया गया है। इस तरह की जो सर्वाइवर्स हैं, जो विक्टिम्स हैं, उनके एम्प्लॉयमेंट, एजुकेशन, खाना, रहना, सारी चीज़ों की व्यवस्था सरकार की तरफ से की जाती है। आप इन चीज़ों से अवेयर रहे reshma जी, जो अभी तक मैंने आपको कानूनी फैक्ट बताया?
अब मुझे पता नहीं था सर ये सब कुछ भी, अब मुझे पता चला। 3 लाख का तो मुझे पता था क्योंकि मुझे मिला था, और बाकी ये सब मुझे पता नहीं था कि फ्री ट्रीटमेंट भी होता है, एजुकेशन होता है। क्योंकि अगर हम ये सब सुन के भी हम जाए कहीं पता करने थाने में या कोर्ट में, तो आपको पता ही है पैसे जेब में चाहिए होता है। और एक सर्वाइवर के पास आप मान लीजिए कि आपको 1 रुपये भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ट्रीटमेंट में इतना चला जाता है। हॉस्पिटल में भी एक फ्री ट्रीटमेंट नहीं किया जाता है, बहुत सारे ऐसे हॉस्पिटल है।
मैं मैं चाहता हूँ reshma जी, आप puchtaach के माध्यम से लोगों के अंदर जो ये धारणा है कि आप मेकअप कर रहे हैं, आप एक बार अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप दिखाएं कि आप जो ये उत्पीड़न है जो आपने झेला है वो किस हद तक है।
जी। जी।
जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ आपकी जो आईज़ है वो एक तो पूरी तरह ऑलमोस्ट डैमेज है और जो दूसरी आई है इसकी विजिबिलिटी आप बताएं हमारे व्यूअर्स को।
आ, जैसे कि आप देख सकते हो, मतलब कि आंखें तो मैं क्या ही बोलूँ बिल्कुल ख़त्म ही है। और ये आंख जो है यहाँ पे लेंस लगा हुआ है और आंख के पीछे मेरा तित लगा हुआ है, दांत निकाल के डॉक्टर ने लगाया है यहाँ पे।
और ये जो है ये कोई मेकअप नहीं है। बाकी जो लिपस्टिक वगैरह लगाना वो तो मेरा शौक है क्योंकि मुझे अच्छा लगता है। अब मैं ये लगा के कोई कहते कि लिपस्टिक लगा के चुड़ैल लगती हो, भूत लगती हो, तो ये आप लोगों का मेंटेलिटी है। मुझे जो अच्छा लगेगा वो तो मैं करूँगी क्योंकि कंफर्टेबल हमें खुद को होना चाहिए, मुझे किसी को दिखाना नहीं है। अगर किसी को मुझसे डर लगता है तो भी मैं उनको कहती हूँ कि आप घर बैठो, मुझे देखने मत आओ। और एक और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी कि लड़कियों को जो लेकर होता है कि जीन्स पहना है, मुझे कहते थे कि साड़ी पहन के कमर दिखा के लड़कियों को, लड़कों को ये कर रही है, या जीन्स पहन के टाइट पहन के ये कर रही है। तो कपड़े छोटे, कपड़े ख़राब नहीं होते, लोगों की सोच ख़राब होती है। और ये जो मेकअप करना, ये करना, ये किसी को दिखाने के लिए नहीं, खुद को कंफर्टेबल के लिए होता है। तो ये कोई मेकअप नहीं है, ये रियल चेहरा है मेरा। आँख भी देख सकते हैं, मेरा कान भी देख सकते हैं, मेरा हाथ भी बिल्कुल जला हुआ। मान लो कि मैंने फेस पे मेकअप लगाया, मैंने हाथ पे तो मेकअप नहीं लगाया ना, और बाकी मैं दिखा नहीं सकती। मेरा एक पूरा चेस्ट जला हुआ है, मेरा बिल्कुल गला जला हुआ है, मेरा बिल्कुल पैर जला हुआ है, तो वो सब मैं नहीं दिखा सकती, इतना आप लोग देख के समझ ही सकते हैं। और मेरे फेस पे ये जितना भी स्किन दिख रहा है आपको, बिल्कुल मेरे थाई से काट कर मेरे चेहरे पे लगाया गया है। ये चेहरे का नहीं है बिल्कुल भी। ये पूरा जितना भी आप देख रहे हैं यहाँ से, ये सब, ये सब मेरे पैर से स्किन निकाल के उसके बाद मेरे फेस पे, चेस्ट पे, हाथों पे लगाया गया है।
जितना मैं समझता हूँ reshma जी, ये जो acid के सर्वाइवर्स हैं इनकी सर्जरी बैक टू बैक और काफ़ी लंबे समय तक चलती है।
बहुत लंबे सर, अभी तक मैंने 33 ऑपरेशन करवा लिया है। 33 ऑपरेशन कम नहीं होते सर, बहुत ज़्यादा। कभी आपके पैर से स्किन काट के आपके चेहरे पे लगाया जा रहा है। मेरा ये कान एक ठीक है, लेकिन यहाँ से कान भी काट के मेरे यहाँ नाक में लगाया गया, क्योंकि जब तेज़ाब से मेरा बिल्कुल जल गया था तो ये लगाया गया है। आँख के अंदर, मेरे मुंह के अंदर से स्किन लगा के निकाल के लगाया गया है। तो वो एक एक दर्द, एक एक पेन जो है ना, वो मैं बता ही नहीं सकती ना, वो मैं महसूस किसी को करवा सकती हूँ। तो बैक टू बैक ऑपरेशन चलता है, एक ऑपरेशन हुआ फिर उसको रेस्ट, फिर एक ऑपरेशन हुआ एक महीने रेस्ट, ऐसे कर करके सर्जरीज कंटिन्यू होती है। 33 ऑपरेशन करवाने के बाद मैंने सोचा जब मेरी शादी हो गई कि नहीं अब नहीं करना मुझे, क्योंकि अब मुझे किसके लिए करना है। मेरे पति को मैं ऐसी ही दुनिया की सबसे सुंदर लड़की लगती हूँ, मेरे घर वालों को मैं सबसे अच्छी लगती हूँ। सबसे बड़ी बात, मेरा बच्चा अभी 4 साल का होने वाला है, वो मुझे पहचानता कि मैं उसकी माँ हूँ। अब यही मेरी पहचान है। अगर मेरी आँख की रोशनी आ जाती तो मैं और सर्जरी कराती, लेकिन मेरी आँख कभी ठीक हो ही नहीं सकती, तो मैं क्यों खुद को तकलीफ़ दूँ। जितना तकलीफ़ मैंने सहा इनफ है। तो अब मैं ऐसी हूँ, यही मेरा पहचान है कि मैं ही हूँ reshma और यही मेरा चेहरा है, और कोई सर्जरी नहीं कराना क्योंकि बहुत हो गया। मेरा बच्चा मुझे पहचान रहा है, मेरे घर वाले मुझे पहचान रहे, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए।
आप हमारे चैनल के माध्यम से जो व्यूअर्स हैं उनको क्या आप संदेश देना चाहेंगे?
मैं सबको यही कहना चाहूँगी कि देखिए आप लोग, हम लोग जब एक सो-, सोशल मीडिया में जुड़ जाते तो आप लोग हमारी एक फैमिली हो जाते हो। तो आप सभी से यही मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ रास्ते में अगर कभी भी आप ये देख रहे हो कि दस-दस रुपये में अगर acid सेल हो रहा है तो आप आगे बढ़ के थोड़ा सा कोशिश कीजिए। हम ये नहीं कह रहे किसी के पेट में लात मारो, और भी बहुत सारी चीज़ें सेल करने के लिए आप वो कर सकते हो, क्योंकि मार्केट में जो चीज़ का डिमांड होता है वही सेल होता है। अगर आप वो ख़रीदना ही छोड़ देंगे तो वो बंद हो जाएगा। उससे और भी लड़की लड़का, मतलब ऐसा नहीं सिर्फ लड़कियों पे acid attack होता है, लड़कों पे भी होता है सर। तो ऐसी लड़कियों की और लड़कों की ज़िंदगी बर्बाद होने से बच सकता है। रास्ते में कभी चल रहे हो, अगर आप लोग को दिखता है कि किसी लड़के को कोई छेड़ रहा है या लड़की के साथ कोई परेशानी किसी के साथ भी हो, तो आगे बढ़ के कोशिश कीजिए कि उसको रोकने का। ये मत सोचे कि यहाँ पे इतने सारे लोग हैं, ये लोग कोई तो आगे आके कर लेगा, नहीं, आप एक कदम बढ़ाओ, आपके साथ एक और आएगी, उसके बाद दूसरा तीसरा करते हज़ारों कदम आगे आएंगे और आप उस इंसान की ज़िंदगी बचा सकते हो। तो मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगी। और कभी भी आप लोग को ऐसा दिखता है लोग, तो उससे आंख मत मूनिए, पीछे मत हटिए, आप सामने जाकर उससे बात कीजिए, उसको और खुशी होगी कि आप लोगों ने हम सबको अपना लिया है, क्योंकि ये हमारा हक बनता, हम भी इंसान है, तकलीफ़ होती है, है ना, तो हमें भी आप सब जैसा जीने का हक है, तो ये हक मत छीनिएगा। और रिक्वेस्ट यही है कि आगे बढ़ के लोगों की हेल्प करना स्टार्ट कीजिए, इससे बहुत सुधार आ जाएगी। और छोटी-छोटी चीज़ों में जो गिव अप कर देते हैं आज के बच्चे, छोटे एग्ज़ाम में कुछ अगर नॉर्मल मार्क्स आ गए तो गिव अप कर देते हैं, ऐसा भी बहुत होता है, फांसी लगा लेते, सुसाइड कर लेते, तो ऐसा नहीं करना है। लाइफ में बहुत यही ज़िंदगी होती है, कभी खुशी कभी गम, तो लाइफ में ऐसी बहुत सारी परेशानियाँ आएगी, हमें हार नहीं मानना है, हमें कंटिन्यू लड़ाई करनी है अपनी और जीतना है। तो मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूँगी, यही बोलना चाहूँगी बस।
दोस्तों, सरकार के द्वारा इस तरह के acid attack से बचने के लिए जो महत्वपूर्ण कदम उठाए जा रहे हैं, मैं उन पर प्रकाश डालना चाहूँगा। Number one, licensing and regulation. साथियों, acid का व्यापार करने वाले लोगों को गवर्नमेंट से एक खास तरह का लाइसेंस लेना होता है और गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम निर्धारित किए गए प्रोटोकॉल्स का पालन करना होता है और जिसके चलते वो अपने इस बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। Point number two, strict monitoring. साथियों, सरकार acid बेचने वालों पर पूरी तरह स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग करती है कि किस तरह से वो acid को स्टोर करते हैं, सेल करते हैं, किन स्टैंडर्ड्स का वो पालन करते हैं। इन सभी स्टैंडर्ड्स की report time to time in acid बेचने वालों के द्वारा गवर्नमेंट को दी जाती है। नंबर तीन, रिकॉर्ड कीपिंग।
साथियों, इन acid बेचने वालों को सभी कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स की रिपोर्ट गवर्नमेंट को देनी होती है और किसी भी निर्धारित साल के अंदर उन्होंने कितना acid बेचा उसकी पूरी कंप्लीट रिपोर्ट गवर्नमेंट को सबमिट की जाती है और उनके ऑडिट्स किए जाते हैं। पॉइंट नंबर चार, बैकग्राउंड चेक्स। साथियों, कुछ देशों में acid बेचने वालों के लिए उनके बैकग्राउंड चेक को निर्धारित किया जाता है कि acid का व्यापार करने वाले लोग किस तरह के लोग हैं, उनका बैकग्राउंड क्या है, कोई एंटीसीडेंट्स के अंदर पुराना उनके ऊपर कोई क्रिमिनल केस तो नहीं है। Point number five, restriction on sale. साथियों, सरकार के द्वारा मुहिम चलाई गई है कि acid आप सिर्फ वेरीफाइड वेंडर्स के थ्रू खरीदेंगे और उसको खरीदने का पर्पस पूरी तरीके से आप वेंडर को नोट डाउन कराएंगे, जिसकी पूरी कंप्लीट रिपोर्ट वो अपने आगे अधिकारियों को सबमिट करेंगे, जो आगे जाकर गवर्नमेंट के पास जमा की जाती है। Point number six, penalties and punishment. साथियों, acid का दुरुपयोग रोकने के लिए सरकार के द्वारा आईपीसी के अंदर बहुत से प्रावधान किए गए हैं और बहुत सी पेनल्टीज और पनिशमेंट डिसाइड की गई हैं, जिससे कि acid का दुरुपयोग किसी तरह से ना हो सके और जैसे हमारी reshma जी सामने बैठी हैं, इस तरह के विक्टिम्स समाज के अंदर ना हो सके। तो साथियों, अभी आपने हमारे समाज में बहुत सी अलग मानसिकता वाले लोगों के द्वारा एक किया गया अपराध acid attack और acid attack की सर्वाइवर reshma खातून जी को puchtaach के सेट पर देखा, जिन्होंने अपनी लाइफ जर्नी acid attack होने से पहले, acid attack के बाद हमारे साथ साझा की। मैं उम्मीद करता हूं आपको reshma खातून जी की रियल स्टोरी समझ में आई होगी, आपने पूरी देखी होगी। और मैं अपील करता हूं कि आप समाज में इस तरह इन फ्यूचर कोई भी इंसिडेंट होते हुए देखते हैं तो उसके खिलाफ आवाज़ ज़रूर उठाएं और कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको reshma जी की ये रियल स्टोरी puchtaach के सेट पर कैसी लगी। reshma जी,
जी सर।
हाँ, कुछ कहना चाहेंगे आप puchtaach?
बिल्कुल कहना चाहूँगी कि सबसे पहले तो यहाँ के बहुत ही अच्छा लगा, आप सभी के साथ मैंने आ, अपनी स्टोरी शेयर की, ये बिल्कुल रियल है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपना राय दें कि हमने जो बोला वो सही है या नहीं, और ये समाज में आगे ये सब हो ना सके इसके लिए सबको ये स्टोरी जानना ज़रूरी है कि acid सेल करना कितना बड़ा एक गुनाह ही मान लो है। तो आप लोग जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करके अपनी बातें बताएं और फिर ऐसे ही प्यार देते रहें।
Thank you reshma ji, puchtaach के सेट पर आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you sir, thank you so much sir, thank you.
Thank you guys, love you all. जय हिंद, जय भारत।
Puchtaach होगी Puchtaach, खुलेंगे सारे राज, अब खुलेंगे सारे राज।